हेलो दोस्तों तो आज की वीडियो में मैं ये बताने वाला हूँ कि अगर आपका पासबुक भर गया है एसबीआई बैंक का तो उस बैंक का पासबुक कैसे लें। अगर आपका भर चुका है, पूरी एंट्री हो चुकी है आपके पासबुक में, तो एक नया पासबुक यानी कि duplicate passbook kese लें, उसके लिए आपको कौन सा फॉर्म भरना पड़ेगा ये बताने वाला हूँ और क्या-क्या करना पड़ेगा ये भी बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, शेयर कर दें, लाइक कर दें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आपको देखो, सबसे पहले आपको ब्रांच में जाना है और ये वाला फॉर्म आपको ले लेना है, मल्टीपर्पज़ रिक्वेस्ट application form. और यहाँ पर आप आएंगे सबसे इधर पाँचवें नंबर पर, ठीक है। इस बाकी किसी पे क्लिक नहीं करना, यानी कि किसी पे टिक नहीं लगाना, आपको पाँचवें नंबर पे टिक लगाना है। इस तरीके से टिक लगाएंगे आपको duplicate passbook मिल जाएगा। लेकिन इसके, इससे पहले आपको यहाँ पर सी एफ नंबर लिखना है, अकाउंट नंबर लिखना है और डेट लिखनी है, ठीक है। उसके बाद जो आप सबसे नीचे आएंगे, सबसे नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको सिग्नेचर करना है और फुल नेम लिख देना है, ठीक है। और इसके पीछे आपको क्या लगाना है, पासबुक की फ़ोटोकॉपी, आधार कार्ड की फ़ोटोकॉपी और पैन कार्ड की फ़ोटोकॉपी, अगर पैन कार्ड है तो। और उन जो, जो भी आप फ़ोटोकॉपी लगा रहे हैं उस पर अपना सिग्नेचर ज़रूर कर लें, ठीक है। उसके बाद जो है आपको बैंक में जमा कर देना है, आपको आसानी से मिल जाएगा। लेकिन मैं ये बताने वाला हूँ कि अलग-अलग ब्रांच में थोड़ा सा अलग रूल होता है, तो आप पहले जाकर पूछ भी सकते हैं, ठीक है। लेकिन मोस्टली बैंकों का, यानी कि मोस्टली ये एसबीआई ब्रांच का यही वाला फॉर्म होता है भरने के लिए, ठीक है। तो आई होप कि ये वीडियो आपको समझ में आया होगा, और अगर समझ में आया है तो आप लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अगर आपको ऐसे ही फॉर्म भरवाना है, दूसरा फॉर्म भरवाना है, तो आप हमें कमेंट करें या फॉर्म नंबर भर, अ, लिखें कमेंट के अंदर, वो फॉर्म मैं बताने की कोशिश करूँगा। नहीं तो आप ईमेल पे भी कर सकते हैं, ठीक है। तो तब तक के लिए टाटा बाय बाय, मिलते हैं अगली वीडियो में।